तो देखिए, खाना खाने के बाद काफ़ी बार हमारा मीठा खाने का मन करता है और मीठे में अगर घर की बनी हुई मिठाई हो, लड्डू हो तो मज़ा ही आ जाता है। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी बेसन के बहुत ही ज़बरदस्त लड्डू जो मुंह में जाकर घुलने वाले हैं और आप इसे एक बार बनाकर महीनों तक खा सकते हैं। आप इसे फ्रिज में रखकर महीने भर चला सकते हैं या फिर 10 से 15 दिन के लिए आप इसे बाहर रखकर भी खा सकते हैं। और बनाना बहुत ही आसान है। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए बना लेते हैं लड्डू। तो देखिए, sujikeladdu बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बर्तन लिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं सूजी यानी कि रवा। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं 2 कप सूजी। अब यहाँ पर सूजी मोटी बारीक जैसी भी हो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मोटी वाली सूजी है, मैंने ये ली है। अब यहाँ पर इसी कप से माप कर मैं ले रही हूँ बेसन। तो यहाँ पर मैं 2 कप बेसन लूँगी। बेसन डालने से लड्डू का टेस्ट बहुत गजब आता है, आप ज़रूर डालकर बनाइएगा। अब यहाँ पर देखिए इसी कप से मापा है मैंने, तो यहाँ पर मैं कप से माप रही हूँ, आप कोई भी कटोरी गिलास सेट कर सकते हैं। तो सारा मेजरमेंट हमें इसी से लेना है। अब यहाँ पर देखिए इसमें बढ़िया सा मोन डालेंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है और घी को मैंने पिघला कर लिया है और आधा कप घी लिया है। अगर आपको घी कम खाना है तो आप 2 से 3 चम्मच इसमें से निकाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आधा कप का इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पर मैंने पूरा घी इसमें डाल दिया है। और अब क्या करेंगे, हाथों से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब ये लड्डू आप बेसन से भी बना सकते हैं या फिर खाली सूजी से भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर दोनों को मिक्स करके बनाया है तो बहुत बढ़िया वाला टेस्ट आता है। यहाँ पर देखिए घी अच्छे से लग गया है, बहुत अच्छे से ये सारी तरफ घी लग गया। देखिए बिल्कुल दाना दाना है ना जो अच्छे से घी में हो गया, बहुत अच्छा मोन हो गया है इसमें। अब यहाँ पर इसे आटा लगाएंगे, तो यहाँ पर नॉर्मल वाला पानी लेना है, ना ठंडा ना गर्म, और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट आटा लगाइएगा, क्योंकि जो सूजी है ना बहुत सारा पानी पीती है। तो यहाँ पर ये जो सूजी थी थोड़ी मोटी थी, तो इसे एकदम सॉफ्ट आटा लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट आटा लगाया। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कितना सॉफ्ट है। देखिए जब हाथों में इस तरह से ले रही हूँ ना, एकदम अच्छे से मैश हो रही है। देखिए अब क्या करेंगे, इसे इकट्ठा करेंगे और इसे 10 से 15 मिनट के लिए रखेंगे ताकि जो रवा है ना यानी कि सूजी अच्छे से फूल भी जाएगी और ये थोड़ा हार्ड भी हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए 15 मिनट के बाद मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, ये अच्छे से टाइट हो गया है आटा, देखिए हार्ड हो गया है और पानी जो था ना सारा अच्छे से पी लिया है सूजी ने। अब यहाँ पर क्या करना है, इसके छोटे-छोटे इस तरह से गोले से बनाने हैं और पूरी की तरह आप इस तरह से हथेली में लीजिए और दबा दीजिए और बीच में ना इसके होल बना दीजिए इस तरह से, देखिए छेद सा। इससे क्या होगा ना, ये पकने में बहुत आसान हो जाएगी, जल्दी से फ्राई होगी और अंदर से कच्ची बिल्कुल नहीं रहेगी। आप चाहे तो ऐसा बना सकते हैं या फिर आप इस तरह से बना सकते हैं गोल गोल से। देखिए सिलेंडर शेप में जो बनाते हैं ना, ऐसे बना सकते हैं। आप इसे ऐसे भी बनाकर फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि हम इसे फ्राई करने वाले हैं। ये देखिए, तो यहाँ पर मैं दोनों तरीके से बनाकर आपको दिखा देती हूँ। छोटे छोटे पोर्शन लीजिएगा, बहुत ज़्यादा बड़ा लेंगे तो क्या होगा ना, अंदर से कच्चे रह जाते हैं ये। और देखिए इस तरह से हॉल बना दीजिए। ये इसलिए बना रहे हैं ताकि अंदर तक अच्छे से ये पक जाए। ये देखिए, अब यहाँ पर देखिए मैंने कुछ बना लिए हैं और इस तरह से प्लेट में रख लिए हैं। और जो बाकी का आटा है ना, उसे मैंने इस तरह से ढक कर रखा है। जब ये वाला बेच बन जाएगा तो साथ में ही मैं इसे फ्राई करती जाऊँगी और बनाती जाऊँगी। अब यहाँ पर ये बन चुके हैं तो इसे फ्राई करेंगे। अब यहाँ पर मैंने गैस पर कढ़ाई रखी, उसमें ऑयल डाला है। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म मत लीजिएगा। तो यहाँ पर इसे चेक कर लेते हैं। देखिए मैं थोड़ा सा पोर्शन डालकर देख लेती हूँ। अब यहाँ पर देखिए इसके पास में हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। यहाँ देखिए बस इतना ही गर्म हमें ये ऑयल चाहिए। तो यहाँ पर इसे निकाल देते हैं और जो हमने बनाई है ना मूठियाँ जिसे कहते हैं, वो इसमें डाल देते हैं। ये लड्डू बहुत गजब बनते हैं। तो यहाँ पर देखिए जितना इसमें आता है कढ़ाई में आप डाल दीजिए। और गैस को अब आपको स्लो से थोड़ा सा तेज़ रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि ऑयल है ना जो थोड़ा गर्म है, अब हमें इसे बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। तो स्लो से थोड़ा सा तेज़ रखिएगा, बहुत ज़्यादा हाई मत रखिएगा। हाई रखेंगे तो क्या होगा ना, ऊपर से सिक जाएंगे लेकिन अंदर से पक ही नहीं पाएंगे। अब एक से दो मिनट के बाद मैं इन्हें पलट रही हूँ। ये देखिए अभी ये काफ़ी सॉफ्ट है, तो हल्के हल्के हाथों से आप इसे पलट दीजिए इस तरह से। और जैसा कि मैंने बताया गैस को स्लो से थोड़ा सा तेज़ रखिएगा। ये देखिए इन्हें पकने में सात से आठ मिनट लग जाएगी। तो पेशेंस के साथ पकाइएगा ताकि अंदर तक पक जाए और जो लड्डू है ना बढ़िया बने। अब यहाँ पर देखिए बार बार में मैं इसे अलट पलट कर रही हूँ। एक से दो मिनट में आप इसे चेक करते रहिए और पलटते रहिए। ये देखिए इनमें क्रैक्स भी आने लगे हैं। क्रैक्स आएंगे तो इसका मतलब ये है कि अंदर तक ये पक रहे हैं, अच्छे से सिक रहे हैं। ये देखिए तो फिर से इसे पलट देती हूँ और देखिए क्रैक्स आपको दिख रहे होंगे कितने बढ़िया से आ रहे हैं। और अब इनका हल्का सा कलर चेंज करेंगे, बहुत ज़्यादा इनका कलर चेंज नहीं करना है हमें। ये देखिए तो मैं फिर से अलट पलट करती जा रही हूँ और इसे फ्राई करती जा रही हूँ। अब यहाँ देखिए मैं बार बार इसे पलट रही हूँ। तो यहाँ देखिए अच्छा सा इनका जो कलर है ना बढ़िया सा हमें चेंज करना है। और ये देखिए इनमें क्रैक्स आपको दिख रहे होंगे, फिर से आपको दिखा रही हूँ। अब यहाँ देखिए इनका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है और कलर देख लीजिए हल्का सा ही चेंज किया है, बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है आपको, एकदम लाल नहीं करना है, एकदम सुनहरा सा कलर आ जाता है ना वैसा कलर रखा है। ये देखिए तो सारे इसमें निकाल लेते हैं। झर ली है मैंने ताकि एक्स्ट्रा जो ऑयल होगा वो इसी में आ जाएगा। अब यहाँ देखिए अगर आपको लगे कि ऑयल काफ़ी गर्म है तो थोड़ा सा ठंडा कर लीजिएगा, लेकिन गर्म ऑयल में बिल्कुल मत डालिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने इसे एकदम स्लो से थोड़े से तेज़ वाले गैस पर ही पकाया है, बहुत ज़्यादा इस पर यानी कि हाई पे नहीं पकाया है। अभी भी देखिए ऑयल थोड़ा ठंडा ही है इसलिए मैंने डाल दिया इसमें। अब ये वाले डाल दिए जो मैंने बनाने सिखाए थे आपको दो तरीके, तो ऐसे भी आप बना सकते हैं और जो पहला वाला तरीका था ना वैसे भी आप बना सकते हैं इस वाले तरीके से। तो दोनों तरह से ही ये अच्छे से पक जाएंगे अंदर तक। इन्हें भी आपको सेम उसी तरह से प्रोसेस से पकाना है। गैस को स्लो से थोड़ा तेज़ रखना है।
और इस तरह से इसे पकाते रहिए और हल्का सा कलर चेंज करेंगे, बहुत ज़्यादा कलर आपको चेंज नहीं करना है। तो बार बार पलट पलट करते रहिए इसे और बढ़िया सा कलर आने तक इसे पका लीजिए। इसमें भी देखिए अच्छे से क्रैक्स आ रहे हैं ना, ये भी अंदर तक बहुत अच्छे से बनते हैं। अब यहाँ देखिए ये भी बन चुके हैं, तो इन्हें भी मैं निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर इस पर देखिए कितने अच्छे से क्रैक्स आए ना, तो यहाँ पर मैंने स्टेनर में से निकाल लिया है, ये देखिए। तो सारे यहाँ पर रख देते हैं। देखिए इस तरह से मैं सभी को फ्राई कर लूँगी। अब यहाँ देखिए मैंने सभी को फ्राई कर लिया है और देखिए मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ, ये अंदर तक अच्छे से बन चुके हैं। देखिए बिल्कुल भी ऐसा कच्चा नहीं है, अंदर तक अच्छे से पके हैं। हाथ में देखिए ये वाला भी देखिए कितने बढ़िया से पके हैं। जब हाथ में आप इस तरह से इसे चूरा करेंगे ना तो बहुत आराम से हो जाएगा, आपको कूटने की पीसने की ज़रूरत ही नहीं होगी। आप इस तरह से हाथों से भी मैश कर सकते हैं। इसे तोड़ कर रख दीजिएगा ताकि ये ठंडे हो जाए। तो यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, उन्हें तोड़ कर रख देती हूँ। देखिए मैं फिर से आपको दिखा रही हूँ, बहुत अच्छे से ये पक गए हैं। तो तोड़ कर छोड़ दीजिए ताकि ठंडा हो। तब तक हम क्या करेंगे, चाशनी बनाएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने एक बर्तन लिया है, इसमें डाल रही हूँ मैं चीनी। तो इसी कप से मापकर मैंने बेसन और सूजी ली थी, तो इसी कप से मापकर हम चीनी लेंगे। तो यहाँ पर मैं दो कप चीनी ले रही हूँ, क्योंकि हमारा जो आटा था यानी कि सूजी मैदा थे जो चार कप थे, तो दो कप हमें यहाँ पर चीनी लेना है। अब यहाँ पर एक कप पानी लेंगे। यहाँ पर देखिए मैं आपको फिर से बता देती हूँ, आप टेंशन मत लीजिएगा, यहाँ पर कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, मैं आपको आगे बताऊँगी। यहाँ देखिए चीनी को है ना मेल्ट होने देते हैं, तो गैस को मैंने फुल किया हुआ है और चीनी को मेल्ट करेंगे। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी बार पिछली बार जो मैंने वीडियो डाली थी ना, उसमें काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए थे कि हमें चाशनी की वजह से बहुत परेशानी हो रही है, लेकिन इस चाशनी में आपको कोई तार वगैरह देखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए अच्छा सा उबाल आ गया है और इसमें जो है ना चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो यहाँ पर देखिए दो से तीन मिनट इसे पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा फूड कलर लिया है, येलो फूड कलर। इससे क्या होगा ना, लड्डू का कलर बहुत प्यारा आएगा। अगर आप डालना चाहते हैं तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए चाशनी को तीन से चार मिनट हमें इस तरह से पकाना है और उसके बाद में इसे चेक करना है। यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से दिखा रही हूँ पलटे पर तीन से चार मिनट हो चुकी है। तो हाथों में थोड़ा सा इस तरह से लीजिए, देखिए तो ये हल्की चिपचिपी है लेकिन अभी चिपचिपी नहीं बनी, तो दो मिनट के लिए इसे और पका लेती हूँ। टोटल आपको चार से पाँच मिनट ही लगती है इसे बनाने में, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब यहाँ पर देखिए दो मिनट मैंने इसे पकाया और फिर से इसे चेक करेंगे। तो इस तरह से आप पलटे पर इस तरह से लीजिए और इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद अंगूठे और उंगली के बीच में लेकर आपको देखना है कि हल्का चिपचिपा सा, देखिए तार नहीं बन रहा है, आधा तार बन रहा है। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, पूरा तार नहीं है, ये तार बनते ही टूट रहा है। बस ऐसा ही आपको रखना है। अगर आपको इस तरह से चेक नहीं करना आता है तो आप क्या कर सकते हैं, एक प्लेट लीजिएगा और उसमें इसे चेक कर लीजिए। मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से, और गैस को स्लो कर दीजिएगा इस समय। जब आप चेक कर रहे हैं ना तो गैस को स्लो कर दीजिएगा, वरना चाशनी ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। यहाँ मैंने प्लेट में थोड़ी सी चाशनी की बूंद डाली है और ठंडा करके इसे आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए इसमें तार सा है ना, लेकिन बन नहीं रहा है, आधा है, ये टूट रहा है। तो बस ऐसी चिपचिपी सी चाशनी हमें चाहिए होगी। अब यहाँ पर गैस को ऑफ कर देते हैं, वरना ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी।
और अब क्या करेंगे, इसे उठाकर दूसरी गैस पर रखूँगी थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पर छोटा सा पैन रखा है, इसमें एक टेबल स्पून देसी घी डाल रही हूँ। तो थोड़े से ड्राई फ्रूट यहाँ पर हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़े से बादाम लिए हैं और थोड़े से काजू लिए हैं। ड्राई फ्रूट ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालिए, वरना स्किप कर सकते हैं। लेकिन लड्डू में जब ड्राई फ्रूट डालते हैं ना, बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इस तरह फ्राई करके डालते हैं तो और भी बढ़िया लगते हैं। ये देखिए, अब यहाँ पर थोड़ी सी मैंने किशमिश भी ली है, वो भी डाल देती हूँ ताकि इसके साथ में ये फ्राई हो जाएगी। तो दो से तीन मिनट में ये हमारे ड्राई फ्रूट है ना अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। किशमिश जो है ना अच्छे से फूलने लग जाएगी, तब आपको पता लग जाएगा कि ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। थोड़ा सा कलर इनका चेंज हो जाएगा। यहाँ देखिए ड्राई फ्रूट का कलर चेंज हो गया है और किशमिश थी ना अच्छे से फूल गई। अब क्या करेंगे, बस इसे उठाकर हम साइड में रखेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। यहाँ मैंने गैस ऑफ कर दिया है, तो चलिए इसे रख देते हैं साइड में। और अब हमारी जो मूठियाँ है ना वो अच्छे से ठंडी हो चुकी है, तो मैंने क्या किया, मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें इसे पीस लेंगे। तो चलिए मैं पीस लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों को दिखाती हूँ। अब यहाँ देखिए मैंने इसे पीस लिया है और किस तरह से पीसा है देखिए, और जो सूजी का दाना दाना था ना किस तरह से फूल गया है देखिए, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। देखिए इतना बारीक आपको इसको पीसना है। अगर आपके पास मिक्सी नहीं है तो जैसा कि मैंने कहा आप हाथों से इसे इस तरह से मैश करेंगे ना बहुत आराम से हो जाएंगे। हाथों से मैश करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, छान सकते हैं। किसी मोटी वाली छन्नी होती है ना उससे छान लीजिएगा, तब भी आप बना सकते हैं। यहाँ मैंने सारे को इस तरह से पीस लिया देखिए मुट्ठियों को, और ये मिक्सर तैयार कर लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना। अब यहाँ पर देखिए एक बड़ा सा बर्तन लिया है, यानी कि एक थाली ली है बड़ी वाली, और इसमें डाल देंगे हमारा ये जो मिक्स हमने बनाकर तैयार किया है ना, ये सारा इसमें ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट हमने फ्राई करके रखे थे वो इसमें डाल देते हैं। अब यहाँ पर थोड़े से मैंने पिस्ता लिए हैं, वो भी इसमें डाल देती हूँ, और एक चम्मच मैंने इलायची का पाउडर लिया है, ये भी डाल देते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने लिया है नारियल का बुरादा, तो वो भी इसमें डालेंगे। तो दो से तीन चम्मच नारियल का बुरादा मैं इसमें डाल रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैं क्या करूँगी, इसे हाथों से अच्छे से मैश करूँगी ताकि सभी तरफ से ड्राई फ्रूट अच्छे से मिल जाए। और यहाँ पर ड्राई फ्रूट जैसा कि मैंने बताया आपको जो पसंद ना हो वो स्किप कर सकते हैं, जो पसंद हो वो डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए अच्छे से मैं इसे मिला लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर दिया और एक गड्ढा सा बना दिया। अब यहाँ पर देखिए चाशनी देख लीजिए, चाशनी को जब मैं उंगली लगाकर देख रही हूँ ना तो हल्की गर्म लग रही है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा एकदम गर्म चाशनी आपको नहीं डालनी है, एकदम ठंडी चाशनी नहीं डालनी है, हल्की गर्म होनी चाहिए। और इस तरह से चम्मच ले लीजिए और थोड़ी-थोड़ी चाशनी इसमें डालते जाइए। जब आपको लगे कि लड्डू बन रहे हैं तो आप डालना बंद कर दीजिएगा चाशनी को। तो यहाँ पर देखिए मैं इसमें थोड़ी-थोड़ी चाशनी डालती जा रही हूँ और अच्छे से इसे मिक्स करते जा रही हूँ। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपको चाशनी तब तक ही मिलानी है जब ये अच्छे से बंधने लग जाए, लड्डू बांध कर देखिएगा, तब आपको चाशनी डालना बंद कर देना है। और चम्मच से इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डालिए ताकि आपको पता रहे।
कि चाशनी हमें कितनी इसमें डालनी है। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से इसमें चाशनी डाले जा रही हूँ और इसे मिलाया जा रही हूँ। अब यहाँ देखिए इस तरह से मैंने चाशनी मिला दी है और जब मैं इसे देखिए हाथ में लेकर इस तरह से बांध रही हूँ ना तो अच्छे से लड्डू बंध रहा है। ये देखिए बस अब मैंने चाशनी डालना बंद कर दिया है, अब मैं चाशनी नहीं डालूंगी। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बढ़िया से, ताकि सभी तरफ मीठा अच्छे से हो जाए इसमें। अब क्या करेंगे, इसके लड्डू बनाएंगे तो हाथों को थोड़ा साफ़ कर लेती हूँ और थोड़ा सा घी लगाकर हाथों में इस तरह से लेकर छोटे या बड़े आपको पसंद हो वैसे आप लड्डू बना लीजिए। बहुत सॉफ्ट लड्डू बनते हैं। तो एक बात का ध्यान रखिएगा, हल्की गर्म चाशनी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म मत रख लीजिएगा। यहाँ देखिए इस तरह से लड्डू बना लेने हैं आपको। ये देखिए मेरे सारे जो लड्डू हैं ना बनकर तैयार हो चुके हैं और बहुत बढ़िया लग रहे हैं और खाने में इतने टेस्टी है, आप एक बार बनाएंगे ना तो बार-बार इसे बनाएंगे। तो चाशनी का ध्यान रखिएगा कि चाशनी आपको तार वाली नहीं बनानी है, हल्का तार जब आपको नज़र आए आधा तार, तब आपको इसे चेक करना है। अब यहाँ देखिए मैं आपको चाशनी भी दिखा देती हूँ। यहाँ पर थोड़ी सी चाशनी बची हुई है, ये देखिए इसमें पूरी चाशनी नहीं लगी है, ये देखिए ये थोड़ी सी चाशनी बच गई है। इसे आप किसी भी मिठाई वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा, जब आपको लगे कि लड्डू बन रहे हैं तब आपको चाशनी डालना बंद कर देना है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियाँ कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।